Raise your vibrations with health and beauty.
अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Hello friends, welcome in Suhani's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज कुछ चॉकलेट्स हो जाएं। जी हाँ, चॉकलेट्स, वो भी इतने यमी वाले और नट्स वाले चॉकलेट्स आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। कुछ प्लेन भी बनाए हैं मैंने, तो आप उसे कैसे भी बनाएं आपके ऊपर है। और ये सिर्फ चार इंग्रेडिएंट्स से बन के रेडी हो जाते हैं झटपट से और इतने टेस्टी कि मार्केट वाले चॉकलेट खाना भूल जाएंगे आप। और इन्हें अगर हमें किसी को प्रेजेंट करना है, किसी को गिफ्ट देना है या बच्चों के बर्थडेज पे बनाने हैं, तो उन्हें कैसे सिंपल वे में गिफ्ट रैप किया जाए वो भी मैं आपको सिखाऊंगी। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा और झटपट से चलते हैं किचन में बनाने हमारे मस्त वाले चॉकलेट। तो देखिए, इसके लिए मैंने लिया है एक पूरा कप शुगर, पाउडर शुगर, और साथ में मैंने इसमें लिया है हाफ कप पाउडर मिल्क। जी हाँ, ये दो इंग्रेडिएंट लिए हैं मैंने अभी। तो पाउडर शुगर और मिल्क पाउडर को दोनों को हम अच्छे से छान लेंगे, बिल्कुल अच्छे से, ताकि इसमें कोई भी गुठली या लम्स जो है ना वो नहीं हो। तो देखिए, अच्छे से छान लिया हमने इसे और अब हम इसमें मिलाएंगे three fourth cup cocoa powder. तो गाइस, जो इसका जितना भी इंग्रेडिएंट्स है और मेज़रमेंट है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहां से प्लीज़ चेक कर लीजिएगा और इसे वैसा ही मेज़रमेंट रखिएगा। तो देखिए, हमने कोको पाउडर को भी अच्छे से छान लिया है। तो फ्रेंड्स, छानने के बाद ये इन तीनों को जो इंग्रेडिएंट है ना, इन्हें अच्छे से मिक्स कर देना है, है ना। और मिक्स करने के बाद जो हमें चॉकलेट के लिए ड्राई इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं ना, बस वो रेडी हो गए हैं। देखिए कितने झटपट से चॉकलेट्स बन जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हमारे लिक्विड इंग्रेडिएंट की तरफ। उसके लिए मैंने एक गैस पर पैन रखा है, उसमें पानी रखा है बॉयल होने के लिए। हाई फ्लेम पे जैसे ही पानी बॉयल होने लगे, उसमें एक आपका मजबूत वाला ग्लास पॉट हो ना, ध्यान रखिएगा बहुत अच्छी क्वालिटी वाला ग्लास पॉट रखिएगा। और उसमें मैंने डाला है ये एक कप कोकोनट ऑयल। जी हाँ, ये कोकोनट ऑयल डाल दीजिए। और याद रखिएगा जो नीचे हमने पॉट रखा है उसकी फ्लेम मैंने बिल्कुल लो कर दी है और पानी और पॉट के बीच में गैप है। और जो ये ड्राई इंग्रेडिएंट है ना, इसे इस पॉट में हमें धीरे धीरे से मिलाते जाना है, बिल्कुल धीमे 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 धीरे धीरे, मतलब कि अब आप यार <laughs> जैसे ही मैं धीरे धीरे बोलने वाली थी मुझे वो सॉन्ग याद आ गया जो मुझे अब नहीं बोलना है, ठीक है ना। तो आप इसे धीमे धीमे धीरे धीरे मिक्स करते जाइए इस जो हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट को हमारे कोकोनट ऑयल में। जी हाँ, ये देखिए कंप्लीट जो इंग्रेडिएंट हमने बनाए हैं ना ड्राई वाले, वो इस ऑयल में यानी कि वन कप ऑयल में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और यहाँ इस स्टेज पर गैस कर दीजिए बंद। पूरा हमारा जो है मेल्ट हो गए हैं, चॉकलेट का जो फ्लेवर जो लिक्विड है वो <laughs> रेडी हो चुका है।
मेरा ध्यान ना अभी भी उसी सॉन्ग में जा रहा है जो मैंने अभी गलती से यहाँ गा दिया था। एनीवेज चलिए आगे बढ़ते हैं। ये लिक्विड रेडी है, गैस से हटा दिया है मैंने। इसे अब ठंडा होने के लिए दो मिनट रखिएगा, पूरा कंप्लीट ठंडा मत हो जाइए करने दीजिएगा, वरना ये यहीं पे जम जाएगा। तो इसे दो मिनट के लिए थोड़ा ठंडा कर दीजिए। और अब हम तैयारी करते हैं मोल्ड्स में इसे ट्रांसफ़र करने की। तो देखिए इस तरह से मेरे पास ये सिलिकॉन मोल्ड्स हैं और मैंने ये जो चॉकलेट सिरप था ना वो इस तरह से जो है ना सॉस की बॉटल आती है, या फिर जिससे हम जलेबी बनाते हैं ना उससे, या फिर छोटे स्पून से या छोटे कप से आप इसमें ट्रांसफ़र कर सकती हैं। तो देखिए ये मैं थोड़ा थोड़ा सा इसमें जो है चॉकलेट सिरप या चॉकलेट जो हमारा मिक्सचर रेडी है उसे डाल रही हूँ। मैं इसे आधा आधा ही फिल कर रही हूँ। उसकी वजह है कि मुझे इसमें नट्स को फिल करना है और आपके पास जो भी नट्स अवेलेबल हों, जो आपको पसंद हो, आप वो इसमें फिल कर सकती हैं। ये देखिए दूसरा वाला मोल्ड जो है वो फ्लावर का है शेप, एक हार्ट शेप के हमारे चॉकलेट्स बनेंगे, एक फ्लावर शेप के। और यकीन मानिए इतने टेस्टी कि बस कहना ही क्या। इसे घर पे ज़रूर बनाइएगा। और ये देखिए मैंने इसमें नट्स डालना शुरू किए हैं। किसी में मैंने थोड़े से रेजन्स डाले हैं, किसी में आलमंड्स डाले हैं और किसी में मैं थोड़े से कैश्यू डाल दूँगी। तो आपको जो पसंद हो नट्स जो अवेलेबल हो आप डाल सकते हैं। और कुछ एक मैंने ना ऐसे ही छोड़ दिए हैं, प्लेन सिंपल वाले चॉकलेट्स होते हैं ना, बस मुंह में रखते ही घुल जाएँ। और हमारे चॉकलेट्स को और भी ज़्यादा टेस्टी और और भी ज़्यादा रिच लुक देने के लिए मैंने इसमें क्या किया है, रोस्टेड जो सेसमी सीड्स होते हैं ना वो मैंने इसमें यूज़ किए हैं। थोड़े से स्प्रिंकल कर दिए हैं, कुछ कुछ चॉकलेट्स में मैंने डाले हैं, कुछ कुछ में नहीं डाले हैं। तो ये जब चॉकलेट्स हम खाएंगे ना तो उसमें इतना क्रंचीनेस आएगा इसका सेसमी सीड्स का। तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा अगर आपके पास हैं। और जो साइड में छोटे छोटे ड्रॉप्स गिरे हैं ना हमारे मोल्ड्स पे, उन्हें आप टिश्यू पेपर से क्लीन कर दीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़कर फिर हम इसे पूरा फिल कर देते हैं। बीच में नट्स और सेसमी सीड्स और चॉकलेट्स को करिए इसको लॉक। जी हाँ, ये कंप्लीट लॉक हो गया चॉकलेट हमारा। और इसे इस तरह से फटाफट से पूरा फिल कर दीजिए और रखिए इसे फ्रीज़र में दो घंटे के लिए। तो चलिए इसे झटपट से फिल करते हैं और फ्रीज़र में रखने के बाद मैं आपको झटपट से दिखाती हूँ कि ये किस तरह से चॉकलेट रेडी हुए हैं हमारे। तो फ्रेंड इस चीज़ का खास ख्याल रखिएगा कि जो सिलिकॉन मोल्ड्स हैं उसे किसी चॉपिंग बोर्ड पे या फिर किसी प्लेट पर रखकर ही फिल करें और उसे उसके साथ ही फ्रीज़र में फ्रीज़ करने के लिए रखें। तो दो घंटे बाद जब हम इसे फ्रीज़ करके बाहर निकालते हैं तो देखिए हमारे चॉकलेट किस तरह से कंप्लीट जो है जम गए हैं। और इसे डीमोल्ड करते हैं। ये देखिए, वाह, देखिए लग रहे हैं ना मार्केट वाले चॉकलेट्स, और घर में इतने सस्ते पड़ते ही नहीं चॉकलेट, प्योर भी बनते हैं। हमने खुद बनाए हैं, अपने मनपसंद के जो नट्स डाले हैं। ये देखिए, बस ज़रूरत क्या है उन चार चीज़ों की। और ये इस तरह के सिलिकॉन मोल्ड्स अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो छोटे-छोटे घर में छोटे-छोटे बाउल्स होते हैं ना, या फिर कुछ ना कुछ जुगाड़ कीजिए, कुछ ना कुछ आपके घर में ज़रूर ऐसा होगा जिसमें आप चॉकलेट्स को जमा सकती हैं, फ्रीज़ कर सकती हैं। और एक और चीज़ है, जिस बर्फ़ ट्रे में हम लोग आइस ट्रे होती है ना, आइस जमाते हैं, उसमें भी आप चॉकलेट्स फिल कर सकती हैं। तो ये देखिए चॉकलेट्स जो हैं कंप्लीट। कौन कहेगा यार हमने घर में बनाए, मार्केट वाले चॉकलेट ही तो लग रहे हैं। तो बस थोड़े से एफर्ट्स ही तो लगाने हैं। मैं हमेशा से यही कहती हूँ आप लोगों को कि कुछ एफर्ट्स लगाइए तो कुछ अच्छा होगा ही। तो एफर्ट्स लगाइए। और चलिए हम इसे रैप करके दिखाती हूँ। बस दो तरीके बता रही हूँ मैं, एक ईजी वाला तरीका जो फॉइल पेपर है हम सबके घर में होता है। तो ये देखिए इस तरह से फॉइल पेपर के छोटे छोटे पीस कर लीजिए अकॉर्डिंग टू चॉकलेट साइज़ जो भी है हमारी उस हिसाब से, और उसे अच्छे से इस तरह से दबा दबा के प्रेस करके बंद कीजिए। और ये चॉकलेट्स कौन कहेगा कि हमने घर में बनाए हैं यार। अगर आप इसे गिफ्ट करेंगी, बच्चों के बर्थडेज पे बनाएंगी, क्रिसमस न्यू ईयर पे सर्व करेंगी अपने गेस्ट्स को या कोई भी आए, आप उन्हें खिलाइए। देखिए ये चॉकलेट्स ज़रूर आपको तारीफ़ें देगा। देखिए मेरा बेटा तो बिल्कुल वेट नहीं कर पाया <laughs> उसने बीच में ही आकर अटैक किया और चॉकलेट उठा के भाग गया। तो ये देखिए एक दूसरी तरह की पैकिंग मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से जो है गिफ्ट रैपिंग पेपर जो होता है उसे लीजिए, इस तरह से इसे कैंडी की तरह रैप कीजिए। और रिबन अगर आपके पास सैटिन रिबन है, अगर आपके पास आयरन वाला रिबन है, बहुत तरह के रिबन्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं। मेरे पास फ़िलहाल ये प्लास्टिक रिबन है, ये देखिए प्लास्टिक रिबन है। इसे मैं इस तरह से टाई कर लेती हूँ। ये देखिए नोट बांध दीजिए इसे, क्योंकि मैं एक हाथ से रखा है दूसरे हाथ से बांध रही हूँ तो ये देखिए थोड़ा सा दिक्कत आती है, पर आप किसी की हेल्प ले सकती हैं। तो ये जो है इस तरह से इसको टाई कर लीजिए, नोट बांध दीजिए। और अब ये जो इसके जो विंग्स है ना ये अच्छे नहीं लग रहे हैं दिखने में, तो हमें क्या करना है, एक टेक्निक बता रही हूँ लेकिन बहुत सावधानी से वो टेक्निक कीजिएगा, क्योंकि मैं यूज टू हूँ गिफ्ट रैपिंग करने की तो मुझे बहुत अच्छे से आता है। आप प्लीज़ बच्चों को मत दीजिएगा ये करने के लिए, और ख़ुद भी करें तो कैंची या सीज़र जो भी है आपकी उसकी धार ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह से खींचिएगा इसे, बहुत हल्के हाथ से रख के, और जो हमारी सीज़र की धार है ना उससे थोड़ा तिरछा रखिएगा, सीधा मत रखिएगा। और देखिए मैं सिर्फ रिबन को खींच रही हूँ और मैंने ज़्यादा प्रेशर सीज़र की जो शार्पनेस है उस पर नहीं दिया है। एक आध बार आप करेंगी थोड़ा स्लो स्लो कीजिएगा, मैं फिर से कह रही हूँ इसका ध्यान रखिएगा, नहीं होता है मत कीजिएगा। पर प्लीज़ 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 मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कोई काराकांडी मत कीजिएगा। <laughs> जी हाँ, पता चला चॉकलेट बनाने चले और नदियाँ बह गई <laughs> तो ऐसा कुछ मत कीजिएगा। ये थोड़ा सा टेक्निक से होगा और बच्चों को तो बिल्कुल मत करने दीजिएगा ये चीज़। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फटाक से हम लोग दो तीन और रैपिंग कर लेते हैं और इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स इसे इस तरह से गिफ्ट रैप कीजिए, बहुत ही आसान है लेकिन सावधानी से कीजिए और इसे मार्केट वाला कंप्लीट लुक दीजिए। जी हाँ, चार इंग्रेडिएंट्स से बनकर हमारे बहुत ही कम बजट में ये चॉकलेट्स बन के रेडी हो जाते हैं और टेस्ट ऑसम से भी ऑसम वाला। और गिफ्ट रैपिंग अगर आपने इस तरह से कर दी तो भाई कहना ही क्या, कोई नहीं कहेगा कि आपने इसे घर में खुद बनाया है। तो ये कंप्लीट मार्केट वाले लुक दे रहे हैं और ओकेजनली यानी कि क्रिसमस, न्यू ईयर या फिर बर्थडे पार्टीज़ पे इस तरह से चॉकलेट बना के सर्व कीजिए।
तो friends, last but not the least, chocolate को टेस्ट करना तो बनता है। तो इसका अंदर का टेक्सचर देख लीजिए। वाह यार, ये तो मतलब कि कैश्यू वाला चॉकलेट आया है मेरे पास। तो फ्रेंड्स, बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी और शेयर कीजिए as much as you can. Thank you.
अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा।